प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, इश, आदी, नाम, एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पाल जी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर 29 प्रिष्ट पर हैं, ये पर्थम सकंध हम पहला सकंध पढ़ रहे हैं, यहां क्या बता है कि मुझे सब परकार से सक्ती यानि दुर्गा के आधीन होकर रहना पड़ता है, उन्ही भगवती सक्ती का मैं निरंतर ध्यान किया करता हूं, तो कि दुर्गा की पूजा करता हूं और बिर्माजी मेरी जानकारी में है, इन भगवती सक्ती से बढ़ कर दूसरे कोई देवता नहीं और कोई भगवान नहीं मेरे अध्यात्मी की ज्यान में, पुन्यात्माओं, विष्णु जी, बिर्माजी, नारजी, व्यास जी के ज्यान का तो आपके समक्स ये ओगाई सा कलियर कंसेप्ट, बिर्माजी पूछ रहे हैं, विष्णु जी को और बता रहे हैं, तो आप जगत गुरू हो, सब कुछ आप सर्वेश्वर हो, सब जगत के मालिक हो, और विष्णु जी क्या बता रहा है, कि मैं दुर्गा की पूजा करता हूं, और मेरी जानकारी में, कोई पर्मातमा नहीं तो इसे सिद्ध है कि विश्णु जी को अध्यात्म ग्यान और वेदों का कैख है भी पता नहीं अब दुर्गा क्या बताती है हिमाले राजा को बिर्म के बारे में जानकारी देती है और कह रही है सात्मा सकंद पानसो बैसेट परिष्ट परिष्ट पा दुर्गा कह रही है कि राजन यदि तुने मोक्स चाहिए तो सब परकार से तु उस ब्रहम की पूजा करो उसका ओव मंतर है ओव मंतर का जाप करो और ब्रहम को पाने का टार्गेट रखो तुम्हारा कल्यान हो और तुम उसको ब्रहम को पा जाओगे और वो ब्रहम ब्रहम लोक में रहता है। अब पुन्य अत्माओं गिता जिद्धैनमर आठ के स्लोक नमर शोड़ा में कहा है कि ब्रह्म लोक परियंत सभी लोक पुन्रावर्ती के अंदर हैं। वहां गए हुए प्राणी भी लोटकर संसार में आते हैं। पुन्य अक्सिन होने पर ये भी पूर्ण मुक्स सथल नहीं है। और ब्रह्म क्या कहता है। किता जिद्धैनमर आठ के स्लोक नमर 13 ये काल कहता है। ब्रह्म कहता है कि अम इती एक आक्स्रम ब्रह्म विवारन माम स्मरन ये परियातİ तदंदेहं सह्याती परमांगतिम। गतिम, मुझ ब्रह्म का एक ओव मकसर है, इसकी जो अंतिम सांस तक साधना करता है, मरते दम तक, स्री छोड़ कर जाते समय तक, तो ब्रह्म से मिलने वाली प्रह्म गति यानि ब्रह्म लोग पराप्त करता है, और भी फिर कहता है, कि मेरे साधना भी मेरे वाली जो गति है, वो भी अति अनूतम है, ऐस रिष्ट है, क्योंकि चोथे जाय के पांच में सलोक में, नूमे में, दूसरे जाय के बार में सलोक में, गीता ग्यान दाता कहता है, जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके, ये ब्रहम कह रहा है, तू नहीं जानता, मैं जानता हूं, इसलिए गीता ग्यान दाता, अठार में दैके, 62 में सलोक में कहता है, कि तू सर्वा भाव से उस परमेश्वर की सर्ड में जा, जिसकी करपा से तू प्रम सांती को और सनातन प्रमधाम को प्राट हो, अब उस परमेश्वर के बारे में, स्वम एप्रिचित कहता है, कि मैं नहीं जानता हूं, प्रमात्मा के तत्वगान को, जिसमें सलोक में कहा, कि तू उस तत्वगान को, जिसमें सब संपूर्ण अध्धातम ग्यान है, और वो तत्वगान प्रमेश्वर दौारा ही, अपने मुखार्विन से उचारिच किया जाता है, उसके मुख से उत्रित वानी मही विद्वान है, उसको तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ, चौथे जाय के 32 और 34 में सलोक में ये कंसेट कलिर होता है, और वो फिर तुझे बताऊंगे, उस प्रमातम तत्वदर्शी संतों की जानकारी देंगे, फिर वो जैसे बताऊंगे, तू वैसे ही करना, तो इसे शिद है कि बिरम भी कंप्लिट गयान नहीं रखता, उसे ने भी उप्सन छोड़ दिया कि तत्वदर्शी संत बताऊंगे, उस प्रमातमा की जानकारी वही जानते हैं, और मेरी साधना करेगा तो जनव और मर्तु तेरे भी और मेरे भी, अब थोड़ा ऐसा एक, इन सत्यों के बरामना की और पोल खोल दो, ये किये थे पुन्यात्मा इन से मन जब्बे हटेगा तो हम इनकी आख्यां देख लेंगे, अब जैसे किसी बोरी में कूड़ा करकर ठोक रख्या हूँ, और उपर लिख रख्या हूँ, समय बूरा, खांड, चिन्नी, उन्हें खोल कर देखें देबिरा पट्टा है, ना क्यों लद्दे अंडे, उसने ठाएं अंडे, उन्हें खोल के दिखावा कोई देखें इसमें बूरा को ना, बूरा ऐसी होती है, यह देख दूसरी बोरी, तो फिर तुरन पटक देगा ठाक है, तो अभी तक हम इस कूडें करकट न ठाएं अंडा थे, और इस मोक्स मारक से आपरीचित थे तत्व ग्यान से अपरीचित थे, तो अब हम तभी तो पटकेंगे, इसने ठाक है, जब हम सचाई से अपरीचित होंगे, इनको रिसी महरिसी कहा करते है, बुर्मा विश्ण मौईश को सुप्रेम पावर बता करते हैं, लेकिन इनकी जो सची थी है, उतनी ही है, यह एक बिर अब यह मंत्री है, राम है, साब को, इनको देव को, और ऐसे ऐसे संग प्रमाण है, जिनका कुल मालिक कवीर देव है, कवीर प्रवु है, अब देखिएगा, यह वही देवी भागवत, गीता प्रैस गुरु पुर्चपरकासित, इसके छटे सकंदमा है, यहां देखिएग 414 प्रष्ट पैस, जन्मे जे ने पूछा, महाभाग किस युग में कैसा धर्म का सरूप है, इस संपुर्ण विशे को विशे सरूप शे बताने की करपा कीजिए, व्यास जी बोले, राजन, यह निश्चे है कि सत्युग में ब्राह्मन वेद के पूर्ण विद्वान थे, देखिए भी, सत्युग में ब्राह्मन कहो, रिसी कहो, वेद के पूर्ण विद्वान थे, उनके दोरा निरंतर भगवती जगतंबा की अराधना होती थी, भगवती का दर्शन करने के लिए उनका मन सदा ललाइत रहता था, परतेक गाउ में सक्ती मंदिर का उद्गाटन हो इस विशे की उनके मन में बड़ी उद्शुकता होती थी, हम बताओ, एक और सुना जो थोड़ारे देखे साथ हम एक और कमाल की बात लेकर रखिए, धर्म की यह सती थी, त्रेता में भी रही, प्रन्तु कुछ हरास हो गया था, सत्युग की दो सती थी थी, वे दुरापर म विशेश रुप से कम हो गई, राजन उन प्राचीन युगों में, जो राक्षा समझे जाते थे, वे कल युग में ब्राह्मन माने जाते हैं, क्योंकि अब के ब्राह्मन प्राय पाखन करने में तत पर रहते हैं, दोसरों को ठगना, जूठ बोलना, और वैदिक धर्म कर्म स अलग रहना कल योगी ब्राह्मनों का सभाविक गुण बन गया है, अपना अत्माओं आपके समझ, यह सारा जाड़ा हो गया, सारी तलासी होगी इनकी, अब यह कहते हैं, अब व्यास जी कह रहे हैं, राइटर ओफ पुरान, राइटर ओफ वेद, राइटर ओफ गीता, यह इसके अंदर जो एक दिवद्रिष्टी देजी थी काल भगवान ने, यह पहले से सून योजित होते हैं, यह राइटर काल के, तो उसने इसमें जैसा भी जिसकी वारता थी, जिसने जो कुछ बोला, इसने एजी टीच लिख दिया, इसका अपना इसमें कोई योगदा नहीं नारत से कुछ पूछ रहा था, फिर उसने बताया कि मेरे पिता जी ने विश्मु जी से पूछा कोण बगवान पूजा की योग है, विश्मु जी ने बता जिया, देवी सब तो सुप्रिम पावर है, इससे उपर कोई बगवान नहीं, अब यहा सपष्ठ हो गया कि सत्यू कि पूजा का नाम निसान भी कोना, केवल एक ओम अक्सर है बिरम की उपासना की साधना, उसमें विश्यस तरक कही गई है, लेकिन विश्यस महिमा पूर्ण परमात्मा की बताई है, और उसके लिए तत्वदर्सी संत की तर्फ संकेत किया है कि यदि पूर्न मुक्स चाहिए और उस परमात्मा की भक्ती करनी है, जिससे पूर्न मुक्स होगा, सारे दुख दूर हो जाएंगे, उसके लिए तत्वदर्सी संत की खोच करो, अपूना अत्माओं, जो परसंग चल रहा था, कि ये काल जो है, अपने इन पूत्रों के दौरा, बरमाविशनो महिस के दौरा, अपने इस 21 बरमांड को, यानि परतेग बरमांड में अलग अलग बरमाविशनो महिस हैं, ये जब इनकी जीवन पूरा हो जाएगा, समय पूरा हो जाएगा, इनकी मर्तु हो जाएगी, नए ब्र्महा विष्णों महेस ये उत्पन करके पहले से कोमा मं रखता है इनकी मरत्यू होती जाती है दूसरे कोवा ला करके सचेत करके बठा देता गदिपर तो अब आपके समक्स ये आ गया के अब किसकी पूज़ा करनी चाहे है और व्यास और रिसी महर रिसीक सत्यों के से लेकर आज तक आज के ब्रामन यानि गुरुओं के बारे में तरह सपश्करेदिया देवी पुराण ने और वही ब्रामन जो कलियों के ब्रामन थे यानि गुरु थे वो कबीर जी का विसेश विरोध किया करते थे आज से 600 वर्श पहले और वो कहा करते थे कि कभी जूटा है वेदों के बारे में ये नहीं जानता इसने संस्क्रित भासा का ग्यान नहीं है ये जूट बोलता है और परमात्मा क्या कहा करते है नीरंजन दन तेरा दर बार जहां पर तनिक नान्याय विचार वेश्या उडे मुल मुल खासा गल मुतियों के आर वेश्या उडे मुल मुल खासा गल मुतियों के आर पती भरता को में ले न खा दी सूखा निरस अहार निरंजन दन तेरा दर बार निरंजन दन तेरा दर बार जहां पर तनिक नान्याय विचार पाखंडी की पूजा जग में संत को कहें लबार अज्ञनी को परम विवेकी ज्ञनी को मूड गवार निरंजन दन तेरा दर बार निरंजन दन तेरा दर बार जहां पर तनिक नान्याय विचार कहें कबीर सुनो वैसादो यां सब उलटा व्योहार कहें कबीर सुनो वैसादो यां सब उलटा व्योहार ये सचों को तो जुठा बताओं इन जुठों का एतबार निरंजन दन तेरा दर बार निरंजन कहे कबीर सुनो भाई सादो या सब उलटा व्योहार कहे कबीर सुनो भाई सादो या सब उलटा व्योहार सच्चों को तो यह जुठा बतावे इन जुठों का एतबार निरंजन दन तेरा दर बार निरंजन दन तेरा दर बार जहां पर तनिक नान्याय विचार पुनात्माओं जब आप इस तत्व ग्यान से परीचित हो जाओगे इन परमाणों को आखों देख लोगे दातों तले उंगली दबाओगे बैठकर और रोया करोगे अकेले बैठकर कहीं एकांत में हे परमातमा ये ग्यान ना मिलता तक कैसा जलुम कैसा कहर तूटता हमारे उपर परमातमा क्या बताते हैं बाई गुरु बिन काहुन पाया ग्याना जो ठोथा बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे नसार रहे अग्यानी अबने तो बिरमा जी को ग्यान वेदों का ना विष्णु जी को ना शिव जी को ना नारद को ना व्यास को ना सतियों के ब्राह्मन रिशियों को नहीं मालूम इन कलियों वाले ब्राह्मन रिशियों को यह नकली रिशियों को कहां से होगा अब क्या बताते थे मुती मुक्ता दर्सत नाहीं ये जग है सब अंदरे दिखत के तो नेन चेसम इनको फेर्या मोतिया बंदरे परमातमा छस्व वर्ष पहले का करते ही नज्यानियों ने रिशियों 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 को यह नकली ब्राह्मन ने इन गुरुवम अड़िस्वरों को मेंटों को कहते कख भी पता को नहीं है मुती मुक्ता दर्सत नाहीं मोक्स रूपी मुती इनको दिखाई नहीं देते ही यानि ये थार्थ ग्यान से ये प्रिशित नहीं है ये जग है सब अंदरे ये सभी तत्व ग्यान हीन हैं नेतर हीन हैं ये सारे जितने भी बिरमा भी शुनु महेश और रिसी महर रिसी दिखत के तो नेन चसम इनका फिरा मुतिया बंद रे इनका आँख दिख जैसे किसी का मुतिया बंद हो सफेद उसकी आँख ऐसी सवस्थ दिखाई देरती हैं कती सवस्थ के जैसे इसने बहुत गना दीखता होगा वो कती नपटन्दा होता है तो ऐसे ये संस्कृत के ग्याता विद्वान महर इसी पाकी के एक संस्कृत बहां साने जाने के हैं कि और इनको वेदों और उर गीता और पॉर्णों का कैख है पता ने था 55 से वरस होते हैं कि पवित्र सद्गरंथ को सपों को वेदों को अरवेदों का राइटर है व्यास जी गीता जी का राइटर व्यास जी अर अठारा पुराणों का राइटर व्यास जी ये राइटर है लेकिन इसको अनुभाव कुछ ने इसके बारे में जैसा भी काल न प्रेरना की और उसने पहले से ये शो निवजित होता है व्यास फृत एक परते एक द्वाप्रियुग में वही विक्ति फिर यही काम कर जाता काल करवा देता है और परमात्मा के डर से करवाथ है मालिक ने लिखवाने थे ये सारे और आज ये वेद ना उते गिता ना उती पुरान ना उते था हम कैसे समझते हैं बगवान को तो क्या बताते हैं कि दिखत के तो ने अड़ चुसम अब जिसका मोतिया बंद उसके आखे ऐसी दिखत जैसे तो बहुत अच्छी तरह देख लेता होगा पर उसने देखता कुछ को नहीं ऐसी विद्वान को हम थे मैर इसी पाक रहे थे ये तत्व ग् नेतरहीन थे कति अंदे थे तो प्रमातुमा फिर हमें क्या बताते हैं कि जब तुम इस ज्ञान से परिचित हो जाओगे तत्व दर्शी संत यानि सत्गुरु की महिमा से परिचित होगे फिर कैसे किया करोगे सत्गुरु के उपदेश का लाया एक विचारे जैसत्गुरु मिलते नहीं ही जाते नरक दुवारे नरक दुवार में दूट सब करते खेंचाताने उनसे कभो ना छूटते फिर फिरते चारों खाने चार खानी में भरमते कभू ना लगते पारे सो फेरा सब मेट गया हा सत्गुरु के उपकारे बुना तुमाओ आपका सोबा गया है दास बार बार कह रहा है क्योंकि आप तो बच्चे हो लाल को अपनी कीमत का पता नहीं होता जोरी बताया करें आपके उपर जो मेहर है वो न्यारी है समझ लेना चाहिए कोई दुख के कारणाया है वो दुख भी उसके लिए वर्दान सिद्ध होगा एक तिन कि वो कष्ट ना आता तो आप यहां कभी नहीं आते यहां नहीं आते तो आपकी वो दुरुगती होती जैसा यह दास अभी आपको एक परमान दिखावगा उनातमाओ जैसे पूरव के अंदर जो गटनाएं गटी हैं उनको देखकर ही हम सजग होंगे सतरक होंगे आपको द कि आपनी केद रुगती होनी थी और अब नहीं होगी क्योंकि युग्यान ये भगती ये भगवान वो समर्च सकती है जो हमारे पापों का नास कर देगा और इसे पहले हम जो भी साधना करते थे हमने दोनों भोगने पड़ते थे जैसा करम किया वैसा ही भोग मिलना था परवर्तक है श्री रसब देव जी है और रसब देव जी एक राजा थे उनको पूर्ण परमात्मा कवीर देव जी आये थे वो मिले थे सभी पुन्हात्माओं को मिलते हैं उनकी महिमा में लिखा है रसब देव जी को बहुत ग्यान समझाया और अपने बारे में जानकारी दी लेकिन रसब देव जी को परमेश्वर की बातों पर विश्वास लिवा कारण क्या रहा कि वो जो अन्य ब्रहमन गुरू थे वो भरमित कर देते थे कि यह जूठ बोलता है यह उठ पटाएंग बातें कर रहा है ऐसा कुछ ने लेकिन वो इतना प्रेरित हो गया भगवान पाने के लिए घर त्याग कर और जैसा भी उन्होंने कोई गुरू बना था उसे ओम नाम लेकर ओम नाम का जाप रहठी योग सुरू कर दिया एक वरस तो निर आहा रहा फिर उस ने के पौतर ने उनको उसका निर आहार वरती तड़वाई फिर एक हजार वरस तक तप किया गोर तप किया उसके बाद फिर जों ही वो तप करके उठा और फिर सबसे पहली दिक्सया अपने पौतर बरत के पौतर मारीची को दी अब मारीची जी ने वो उपदेश लिया अपने दादा जी रिश्यवदेव जी फाउंडर ओफ जैंदर्म और उस साधना के बाद उसके साथ के बीती कितनी दुर्गती हुई उस जीवगी तो इसे सद है कि जो साधना हम कर रहे थे इतनी हम कर भी नहीं सकते जा साहिन उनकी तो उस से उनको क्या मिला और अब हमें क्या मिलेगा इस साधना के करने से देखिएगा आओ जैंद्रम को जाने एक पूस्तक है इसके ल लेकेंगे पर्वी चंदर जैन में सास्त्री जंबूदी विश्तनापुर और प्रकास से कह स्रीमती सुनीता जैन जंबूदी विश्तनापुर मेर्ट उतर परदेश ये दो सु त्रेनों प्रश्ट है विशिस परकरन आओ जैंद्रम को जाने एक ये परसंद संख्या है ते प्रश्ट परसंद है कि स्री महाविर भगवान के जीवन का कथन कहा से प्राहरम होता है उतर है पुरुवा नामक भील की प्रियाय यानि जीवन से पुरुवा भील कौन था और उसने क्या किया था वह पुश्कलावती देश की पूंडरी कीनी नगरी में वह भीलों का राज से मध मास मधु त्याग वर्च लिया था जिसे जीवन परियंत पालन किया श्री महाविर भगवान का जीव पुरुवा भील की प्रियाय निश्री से कहा गया पहले सोधर्म सुरग में एक सागर की आयुवाला देव हुआ पहले सुरग के बाद श्री महाविर भगवान का जीव किस प्रियाय में गया भरत चकरवर्थी की राणी अनंत मती से मारिची नामक जेश्ट पुतर हुआ ये मारिची नामक जो था ये भरत का बेटा था रस्चब देव का पोता मारिच्ची की प्रियाय से महाविर भगवान का जीव किस प्रियाय में गया ब्रम सुरग में देव हुआ अब यहां थोड़ा सा और परक्रण देना पड़ेगा जो समझ माओ गया आपके यह देखिएगा जैन संस्कर्ति कोस यह है जैन संस्कर्ति कोस यह आगे नहीं दिखाएंगे नहीं को जैन संस्कर्ति कोस जैन इतियास संस्कर्ति कलावें पुरातो पर्थमखन लेखे के प्रोफेसर भागजंदर जैन भासकर यह सारा इनका इतियास लिखा है लेखे के प्रोफेसर भागजंदर जैन भासकर प्रकासक ये दो हैं, ये दोनों मिलके इन के प्रकासक है, ये अपनी माता के नाम होने है, रस्यब के पोत्र यानि पोते मारिची भरत के पूतर को पुराण में वैदिक धर्म का परवर्तक माना गया है, वैदिक धर्म का परवर्तक ये मारिची था, और यही मारिची जैन पर यही आत्मा आग्गे चलकर महावीर भगवान हुआ। रश्यब देव के पौतर मारिची भरच के पूतर को पुरान में वैदिक धर्म का परवर्थक बाना गया है। और यही मारिची जैन परमप्राम आग्गे चलकर महावीर वर्दमान हुआ। आचा, यह देखिएगा। अब 116 परिष्ट पे यह वही है जैन संत्कर्ति कोस जैन इतियास कलावर पुरातो। तिरंथकर रश्यब देव जी की जीवन घटना। तिरंथकर रश्यब देव अंतिम कुलंकर नाभी राज के पूतर थे। उनकी माता मरू देवी थी। वे एक्स वाकू वनसी नाभी राज आयो होदा के एक लोग पर यह राजा थी। तरुन होने पर नाभी राज ने रसव देव का वहा सुननदा और सुमंगला से कर दिया। सुननदा ने तेज सभी पूतर बाहुबली और पूतरी सुन्दरी को जनम दिया। और सुमंगला ने भरत सहीत निननवा पूतरों को और बिरमे पूतरी को जनम दिया। समय आने पर रश्यवदेव ने भरत को अयुदा का बाहुबली को तक्सिला का और सेस यूराजों को उनकी योगितानुसा रज्य सौप कर संसार चाग दिया और दिक्सा लेकर साधना में लीन हो गए साधना काल में पानी पात्री रश्यवदेव एक वरस तक निर आहर रहे बाद में बाहुबली के पौतर सरियांस कुमार ने एक सूरस देख रिए एक का गन्य का रस देख रिड़ की निर आहर वरती को तोड़ा लगातार एक हजार वरस तक तपस्या करने वाले मुनीर सब देव ने अंत में केवल ग्यान प्राप्त किया और धरम देशना आरम कर दी यानि दिक्सा देनी शुरू कर दी आप पर नाम देन लाएगे और पर्थम धरम देशना भरत के पूतर मारीची को दी पहला सिस बनाया मारीची रशब देव ने जो बाद में चौबिस में तिरंथ कर माहवीर बने अब आपने देख लिया के भरत का पूतर मारीची अपने दादा रशब देव जी से उपदेश लेकर उसने वो साधना की जो वैदिक धरम की जाती है यानि ओम नाम का जाफ और हट ही योग ये अपना मनमुखी उससे क्याला हुआ यानि सिरी रशब देव जी से सीधी दिक्सा प्राप्त करने के बाद मारीची जीगी के दुरुगती हुई आगे फिर महावीर जेन बना वही जीव आगे जलके है अब देखो अब आओगी समझ में ये पूस्तक है आओ जेन धरम को जाने है अब यह आपको दिखाई थी पहले वही है ये ये कहां से प्रकासित है बस यहां से देखेगा अब हम इसके दोस्तों तुरणों प्रिश्व पढ़ रहे हैं श्री महाविर भगवान के जीवन का कथन कहा से प्राहरम होता है उत्तर पूर्वा नमक्व भिल की प्रियाय से पूरवा भिल कौन थाउसे ने क्या किया है उतर पूश्कलावती देश की पुंडरी किनी नगरी में विलों का राजा था उसने सागर सेन मुनी राज से मदमास मदू का त्याग वर्थ लिया था जिस से जीवन प्रिंद पालन के अफिर महाविर भगवान का जीव पूरुवा भेल की प्रियाय से कहा गया पहले सोधर्म सुरुग में एक सागर की आयूवाला देव हुआ पहले सुरुग के बाद स्री महाविर भगवान का जीव किस प्रियाय में गया भरत चकरवर्ती राजा की राणी अनंत मती से मारिची नामक जेष्ट पूतर हुआ फिर कहा गया मारिची की प्रियाय से महाविर भगवान का जीव कहा गया आपने देख लिए इस मारिची वाले जीव ने जैन धर्म के परवर्तक रश्टव देव अपने दादा से नाम लिया था फिर उस गेला केव बना देखो वो ब्रम सुरुग में देव हुआ मारिची वाला जीव ब्रम सुरुग में के बाद स्री महाविर भगवान का जीव किस प्रियाय भगवा इस मारिची वाले जीव को ही समझो भगवान स्री महाविर का जीव आयोद्दा नगरी में कपिल ब्राह्मन की काली इस्त्री से जटिर नामक पूत्तर हुआ फिर कहां गया सोधर्म स्वरग में एक सागर की आयू वाला देव हुआ फिर यहां उत्पन हुआ फिर स्वरग में गया फिर यहां वा फिर स्वरग में गया और यहां देखो इप-दोस्टों पिचानु में पर इतर निगोद में एक सागरंकी आईूवाला निगोद्या जीव हुआ इतर निगोद में निगोद से निकल कर शोरी महाविर बनत जीव कहा इनने एक भावद्हारण की एक एक हजर आखि ень वर्क्स में जीवन 80,000 सीप के जीवन भाव 20,000 नीम वरक्स के भाव 90,000 बार केली वरक्स के भाव 3,000 बार चंदन वरक्स के भाव 5,000 करोड़ बार कनेर वरक्स के भाव 60,000 करोड़ बार वैस्या के भाव और 5,000 करोड़ बार सिकारी के भाव 20,000 करोड़ बार हाथी और साथ क्रोड़ बार गदे के भाव 90 लाख बार धोबी 8 करोड़ बार घोड़ा और 20 करोड़ बार बिल्ली ओए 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 और 60 लाख बार गर्व पात से बरड़ है और केवल 80 लाख बार देव प्रियायो को प्राफ्ट हुआ उसके बाद फिर क्या हुआ इन सब कर्मों को भौग कर उप्रोग भौग को प्राफ्ट करने के बाद स्री महावीर बगवान ने किस प्रियायो को प्राफ्ट किया राजग्रह नगर में सथा और नामक बरा मनो गया फिर मैं अंदर सुरग में गया फिर गया फिर गया जेखा अब महा सुरकर सुरग में देव हुआ माह सूकर सूरुख माह प्रिस्ट नाम अरना हो, महाव प्रिस्ट नारना से महावीर भगवान का जीव गए? साथ में नरकम होगा जा है, साथ में नरक Serv Rider में नरक पे, आव जयन दर्म को जाने। सिंग्री परवत्पर सिंग हुआ, पुने पर्थम नरकम गया, फिर नरकम गया। अब आगे देखो। फिर गोमता गोमता के हुआ। पुष्पोतर विमान में दे हुआ, तनंतर चौविश में तिरंथकर सिरी महाविर बगवान हुआ। पुष्पोतर विमान में देव हुआ, तनंतर चौविश में तिरिचकर महाविर बगवान हुआ। उमारे जीवाला जीव, जो रश्यब देव से उपदेश लेकर के उसकी याद रुगती हुए। और श्री महाविर जी ने के करया, श्री महाविर बगवान के जीव ने कितने पाखंड मत चलाए। तीन सो त्रेशेट पाखंड मत चलाए। अपना अत्माओं विचारकरण की बात है थोड़ी सी। क्योंकि हम भक्ती मारक में इतने अंदे होगे थे, इतने ब्लाइंड फेथ करते थे अपने गुरुवों पर, कि वह जो कह रहे हैं, वह सची हमने आख मीच के सुनते रहते थे। अब हम देख रहे हैं कि यह साधना जो आज तक करते आए हैं उसकी इसे यह दुरुक्ती हो रही है। रश्यब देव जी से साधना प्राप्त करकर जो वेदों अनुसार दिया करते थे और करते थे सुन भी। उसके करने से महाविर भगवान यानि मारिची वाले जीव की के दुरुक्ती हुई। कभी स्वर्ग में गया, कभी नरक में, कभी स्वर्ग में, फिर नरक में, कभी देव, फिर राजा, फिर देव, फिर राजा, और फिर बिर्यानमाटी शरू होगी। करते हैं साथ क्रोड बार गदा, तीस क्रोड बार कुता है, क्रोड कुतने का अपन पड़ लिया, केवल असी लाख बार देवता बन्या, के चाटव देवता ने, जब फिर गदा बन के खड़ा हो जया, ये तो दुर्गती हुई उस रस्यब देव की दिख्या से प्राप्त, जो वेदो अनुसार साधना करते थे, आगे फिर माविर्द के रूप में, वही जीव आके महाविर जैन के रूप में जन्मया, और महाविर जैन जी का कोई गुरू नहीं, उसने मनमुखी साधना की, और 363 बकवाद पंस चलादी पाखंड मत, और उन 363 पाखंड मतों के अनुसार पूजा चल रही है वरतमान में, जैन दर्म में, अब उनकी के दुरुगती होगी, वो तना तो सुरुग में जा सकते, वो तो सीद्धे तुराशी लाख ही हो नहीं, क्यों पाखंड पूजा, और फिर ये आगे जाके दुरुगती क्या एक विचारे, जैसत गुरु मिलते नहीं, जाते नरक दुवारे, नरक दुवार में दूत सब करते खेचातान, उन से कभो ना छोटते फिर फिरते चारों खाने, चार खानी में भरमते, कभो ना लगते पारे, सो फेरा सब मेटे गया मेरे सत गुरु के उपकारे, अब परमात्मा बताते हैं, कि ऐसा सत गुरु मिल जावद्दो तुमारे को इतना बाईपास निकाल दे, फिर परमात्मा क्या महिमा बताते हैं, साथ समंदर की मसी करूं, लिखनी करूं बन राए, दर्ती का कागज करूं, गुरु गुन लिख्यों नजाए, परमात्मा इस साधना से जो दास आपको दे रहा है, प्रमेश्वर कवीर जी दोवारा दी हुई, और उन्हें का सिर्वाद्दास के उपर है, आदेस है, और बगएर अधिकारी के साधना भी विफल होती है, तो इस से आपको कितना पुन्य होगा, कितना आपको लाब होगा आप इस तोड़ा सी लाख यो नियों में नहीं जाओगे, सो फेरा सब मिट गया, वो बाईपास निकाल दिये परमात्मान सीदे, ये सारे जंजर मिट के, कहते हैं फिर उस संत को, क्या महिमा करूं उसकी, साथ समुन्दर की इंक बना लूँ, पूरी पर्थ्वे जितना पे पर ले लूँ, और लग जाओं लिखन महिमा, कहते हैं सब समाप्त हो जासा, तो समंदर भी सूख जाओं, सब वरक्सों की कलम बना बना लूँ, ये घिस जाओं, तो भी महिमा ने लिखी जा सकती है, अब लिखके दिखाओ, एक उत्ते के जीवन में के दुरुपती होती है एक गधे के जीवन में क्या प्रेशानिया आती हैं, आज हम उस दुख से दूर हैं, इसलिए अमारे नो यकीन ना होता काम भी कभी पसू बनांगे, और या भूल में टेगी से ग्यानते हैं, कि जब महावीर जैसे महापरुस, और मारिची जैसे शाधक, और वो आत्रासी ल चौरासी भुगती बना पजावे खरवो, तेरी क्या वनियाद पराणी, तो पेंडा पंथ पकड़वो सुखदेव जैसे रे सीन भी गधे की योनी भोगी, उन साधनाओं के करने से जो तुम तो वो भी नहीं कर रहे हो, और उस पा आगे तुम तो दूसरी साधनाओं पर पाखर्ण मतों पर चल रहे हो, सुखदेव ने चोरासी बुगती, बन्या पजावे खरवो, खरवा ने गधा, और तेरी क्या वनियाद पराणी, तो पेंडा पंथ पकड़वो, वो मारग ग्रिनकर जो मोक्स मारग है, परमात्मा कहते हैं, समझा है तो सरदर पाओं, बहुर नहीं रहे हैं साधाओं, बोलो सत्कुर्दे, परम पता परमात्मा, परम पूजय कबीर परम इस्वर जी की असीम कर पासे, आप जी को ये तत्वगान सुनने को मिल रहा है, परमात्मा बताते हैं, कबीर परमेश्वर जी, ये स्वम सारी सिर्ष्टी के दाता है, ये स्वम ही एक संत का रूप धारन करके, यहां पर गड़ होते हैं परच्वी पर, अपनी अच्छे आत्माओं को तत्वग्यान बताने के लिए, काल के दुवारा हम सभी आत्माओं को एक सुन्योजित तरीके से यहां भरमित किया हुआ है, जिसको यजीव नहीं समझ सकते, उसी काल के जाल को समझाने के लिए, हमें बताने के लिए परमात्मा स्वम माते हैं, और इस काल भगवान ने, इस ब्रम ने, जो 21 ब्रमांड का स्वामी है, सरपुरुष, इस ने हम सभी को विवस करके रखा हुआ है, हमें ऐसा सरीर दे दिया प्रिट्वी पर कि हम एक चार पांच दस फुट चोड़े नाले को भी कूड कर पार नहीं कर सकते हैं, और हमने जाना है यहां से सोला संख कोस की दूरी पर, नील, पदम, सौंख, तो इस काल भगवान ने हमें ऐसा जकड रखा है, कि हम हर परकार से विवस्थ हैं, परत्रम तो इसने हमारे पांच ऐसी बेड़ी बांदी, काम, करोड, मो, लोब, एंकार, जिसके कारण हम यहीं फसे रह जाते हैं, और परमात्मा की भगती नहीं कर पाते हैं, फिर इस काल ने एक और सुन्योजित शडियंत रचा हुआ है, कि यजी साधना करना चाहे, कोई भगती भी करना चाहता है, तो इनकंप्लीट नौलिज दे रखा है, पुन्यात्माओं जैसे पुट्र चारों वेदों में ब्रह्म की साधना की जानकारी है, और मैमा पूर्ण परमात्मा की परिपूर्ण है, क्योंकि कबीर परमेश्वर जी ने अपनी अमरत वाणी में लिखा हुआ है, बोला था, कहा था, कि बेद मेरा बेद है, मैं मिलों बेदन में नहीं, और जोन बेद से मैं मिलों ये बेद जानते नहीं, कबीर परमेश्वर जी ने कहा था, कि चारों बेद मेरी महिमा का गुनगान कर रहे हैं, लेकिन इन बेदों में मेरे पाने की वीधी नहीं है, और जिस वेद में, जिस वेद में, जिस ग्यान में, सुक्सम बेद में, तत्व ग्यान में मैं मिलूँ, वो चारों बेद जानते न, जो ग्यान, तत्व ग्यान सुक्सम बेद में है, कबीरवाणी में है, उसको चारों बेद नहीं जानते, उस गूड रहस्य को, यानि चारों वेदों में वो वर्णन नहीं है जैसे पवीतर वेदों में यदुर्वेदत जहर नंबर 40 के मंतर नंबर 15 में ओम नाम के समर्ण करने का विधान बता है और उसको अंतिम स्वास तक समन करता रहे तो ब्रह्म से मिलने वाला क्योंकि ओम जाप जो है सरपुर्स का है ब्रह्म का है तो ओम के जाप से ब्रह्म से मिलने वाला लाव मिल जाता है वो क्यालाव है ब्रहम लोक प्राप्ती होती है ब्रहम लोक में जाने के बाद भी अपने पुनाओं को अक्सिन कर कि ये प्राणी फिर से 84 लाख योनियों में ऐसे ही जनमता मरता रहता है जैसा कि आपको सत्संग में रहरे कर दिखा जाता है कि महाबिर जैन जी के जीव को कितना कश्ट उठाना पड़ा साथ क्रोड बार गदा, तीस क्रोड बार कुटता और ना जाने कितने योनियों बोगी और केवल असी लाख बार देवता बना तो ये कोई जीवन है तो ओब नाम के जाप से और ब्रह्म तक की साधना से ये दुरगती सदा बनी रहेगी आप जी की और ये यही चाहता है कि ये यही जनमते मरते रहे सत लोक ना चले जाए और परमात्मा ये चाहते हैं कि ये मेरी प्यारी आत्मा मुझे पैचान ले सत वक्ती करें और अपने उस सथान पर आजाए जहां ये सदा सुखी रहेंगे तो गीता जिद्ध है नमर आठ के सलोक नमर तेरा में कहा कि ओम इती एकाकसरम ब्रम विभारन मामन उसमनन ये प्रियाती तजंदेहं सहियाती प्रमाम गतिव मुझ ब्रम का के वलेको मंत्र है नथिंग अल्स तो इस परकार गीता जी और वेद एक ही है क्योंकि पवितर गीता जी में पवितर चारों वेदों का निस्करस कोड़ वर्डों में अत्यजी क्यान है संकेतिक सब्द ज़ता है गीता जे द्धैय नमर पंद्रा के सलोक नमर तेईस में ओम तत सत इती निर्देश है ब्रमन तिर्विद समरता है ये इस कार्थ बनता है कि उस परमक्सर ब्रहम की साधना करने से ही पूर्ण मौक्स होगा और उसकी साधना इस तीन मंतर के जाब से है ओम तो सपष्ट है और तत और सत ये सांकेतिक ये कोड वर्ड है तो यहां जो परसंग चल रहा है कि परमात्मा ने कहा कि बेद मेरा बेद है मैं मिलो बेदन में नहीं और जाण बेद से मैं मिलो ये बेद जानते नहीं तो बेदों ने ये सफ़ष्ट कर दिया कि उस परमात्मा की जानकारी कम्पलीट नहीं है जैसे गीता जी दैय नम्बर चार के स्लोक 34 में कहा है कि वो तत्वग्यान जो चोथे दैय के 32 में स्लोक में जिसके विसे में कहा है कि वो परमेश्वर स्वम आगर के अपनी महिमा आप ही अपने मुख कमल से बोलते हैं वो सचीदानंद घन बिर्म की वाणी होती है वो बिर्मने मुखे उस सचीदानंद घन बिर्म की वाणी में जो तत्वग्यान है जो विष्टार से कही गई है सादनाएं वो तत्वग्यान है उस तत्वग्यान को तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ है फिर वो तत्व दर्सी संद तुझे उस पर मातुम तत्व का ग्यान कराएंगे और कपट छोड़कर उनको डंडोत परनाम करने से वो तुम्हें ये रजा बखसेंगे कहने का भाव ये है कि वेद भी इनकम्प्लीट नौलिज रखते हैं और गीता जी भी इनकम्प्लीट अधुरा ग्यान है लेकिन गल्त नहीं है अप उन्हात्मों आप जी किसी से टेलिफॉन मिलाते हो और उसमें आपके पास तीन अकसर तो ठीक हैं बाकी तीन अकसर या दो अकसर जो और नहीं हैं उनकी जगे केवल डौट लगे हैं तो आप क्या मिला होगे कहां बात करोगे यानि इनकम्प्लीट है वो विर्थ है इसी परकार इसमें उस परमात्मा की जानकारी ऐसे डौट लगा कर दे दी सत्रमें जाय के तेईसमें स्लोक में है ओम तो कलीर लख दिया एक नम्ब्रत है और दो डौट लगा दी तत और सत लख दिया इन डौट को कोण बताव है और जब तक ये डौट नहीं बताई जाएंगे इतने ये बात पड़े नहीं बगवान मिले नहीं उससे कनेक्शन होनी तो विर्थ है वो अधूरा है और विर्थ है इसी परकार जितने भी सद्गरण थबी तक हमें लब्द थे उनमें डौट ल ज़्यादा थी तो इस परकार ये डैस लगा रखे हैं इनको अब परमातमान कबीर परमेश्वर जी ने उस दानक कबीर ने जो लहा कबीर जी ने परमेश्वर ने जो बनार समाए थे वो पूर्ण परमातमा है सारे बर्मंडों के रचनहार है वो हम सब के जनक हैं वो हमारे पिता है वो हमारे लिए भटक रहे हैं यहाँ पर और हम उन्हें पैचान नहीं पा रहे हैं जिस कारण से हम इस काल साधना करके ही इसी के जाल में भसे रहते हैं उसको बताने के लिए प्रमात्मा आते हैं जिसकी व давно गवाई देते हैं जिसकी वेद भी गवाई देते हैं वो परमातमा अपने तीसरे मुक्ती धाम में रहता है वहांसे गती करके आता है अपने लूप को सरल करता है सरल करके हलका तेज पुञच का बना कर के और अच्छी आत्मा़ों को मिलता है तो इस परकार इस काल ने हमारे को यहां बरमित कर रख्या है सास्तर विर्द ग्यान से हमें रंग रख्या है सास्तर विर्द विदी त्याग का मनमानी पूजाओं पर हमें लगा रख्या है और हम उसको परमप्रागत करते हुए देखते आ रहे हैं हमारे हर्दे में वो गहरी समा गए है बहुत बुरी तरह जचगे कि यह सही साधना है और यह काम किया है नकली गुरुवों ने उन डुपलीकेट गुरुवों ने जिनको कह खैका भी पता नहीं था बक्ती मारक का तो उनके विशे में प्रमेश्वर ने कहा कि गुरुवां गाम बिगाडे संतों गुरुवां गाम बिगाडे ऐसे करम जीव कर लादिये इव जड़े नहीं जड़े और काल यहीं चाहता है कि यह सब मिसगाइड रहें बरमीत रहें आत्मा भगवान की भक्ती बिना नहीं रह सकती परमातमा की चाह इसको उसी दिन से महसूस हो गई थी जिस दिन से ये वगवान से भी छुड़कर आई है परमातमा कबीर पर्मेसवर जी हमें समझाते हैं कि मैं रोवत हूँ शिरिष्टी को शिरिष्टी रो एमोहे और कहे कबीर इस व्योग को समझ नहीं सकता कोई परमात्मा कहते हैं कि मैं तो तुम्हें रो रहा हूं भटक रहा हूं तुम्हारे लिए कि तुम यहां बहुत कस्ट उठा रहे हो यह तुम्हारा सथान रहने का नहीं यहां तो तुम्हें परताडित किया जा रहा है पलपल में रात दिन आपको पल की चैन नहीं इतना पीडित किया हुआ लेकिन आप इन दुखों को सहन करन के आजी बनेगे विकलब आपको मिला नहीं आपने इसी कष्ट को जनम और मर्टू को किसी की टांग कटगी किसी का कोई भेंकर रोग से पेड़ी था किसी का बेटा मर गया किसी की बेटी मर गया आप जी ने ये जान लिया ये मान लिया कि सब के साथ हो रहा है यहां ऐसा ही होता है और यही ठीक है यह खाक ठीक है अब जैसे हम पहले क्या सोचा करते थे कि बेटा हो लड़का हो ताकि मेरा वन्स चला है और एक नहीं दो हो एक का भी कि बेटा दो हो दो किसलिए हो कि एक मर जाते एक तर जीवी तरह जा जैसे यही था मनमें कि एक ही मरतू हो जाए कम से कम एक तो बच जाए अब बताओ हमें पहले पालूब है कि कुछ भी बिजली गिर सकती है और फिर भी हम इसको ठीक मान रहे है तो यह हमारी भूल थी ग्यान हमें था नहीं और हमने कोई और विकलब मिला नहीं परमातमा हमें क क्योंकि नकले गुरू उन्हें में बर्मित गणा कर रख्या था अब क्या बताते हैं परमातमा निर्बान निरंजने चिन भाया दुखदारी दर्मोक्स करे करता ग्रब वास में ते नज नाम रटे क्यों योगन योगन चोले धरता ग्रब वास में ते नज नाम रटे क्यों योगन योगन चोले धरता चल थीर करूँ अवगत नगरी तू लख चोरासी क्यों फिरता चल थीर करूँ अवगत नगरी तू लख चोरासी क्यों फिरता सत संगती ले निज सादुन की नहीं नाम बिना कारज सर्ता सत संगती ले निज सादुन की नहीं नाम बिना कारज सर्ता गरब वास में टै निज नाम रटै क्यों जुगन जुगन चौले धर्ता दयावन्त विवेक भहे ग्यानी टुक छेड करेत सब लड़ता ये चुंडित मुंडित पकड लिये इनसे जमक कर नाडरता तू कौन कहां से आने फश्या देखो आगे बिराणी क्यूं जड़ता समझें नहीं सोख सूद्र गैले बेड़े भूत भई जो पिंड बरता मुक्त होन का भेद कहूं चल चौर सुहंग मुझित ढूरता कहदास गरीब निवास सदा जहनाद अखंड अजब गुरता कहदास गरीब निवास सदा जहनाद अखंड अजब गुरता निर्वान निरंजन चिन भाईया दुखदारी दर मुक्ष करे करता गरब वास में टैने जनाम रटै क्यों युगन युगन चोले धरता आप सुन रहे थे जगतकुरू तत्वदर्शी संतरामपालजी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट www.jakatguru.org संतरामपालजी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर मी 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संतरामपालजी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541